Hello students, official notification update कर रहे हैं अर्जेंट वे में, क्योंकि समय बहुत कम है। अगर आपको सीए का एग्ज़ाम सितंबर 2024 में देना है, चाहे इंटरमीडिएट या CA Foundation का, तो जल्द से जल्द आपको अपडेट करना पड़ेगा। उससे पहले आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, CA Foundation September 2024 का एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है 13 सितंबर से और इंटरमीडिएट ग्रुप वन का 12 सितंबर, ग्रुप टू का 19 सितंबर। आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब बात कर लेते हैं एग्जाम फॉर्म और एग्जाम फॉर्म डेट के बारे। जी हाँ स्टूडेंट्स, CA Intermediate September 2024 का एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है 7 जुलाई यानी कि आज के डेट से, और आखिरी डेट होगा 20 जुलाई 2024 without late fine. With late fine 23 जुलाई तक आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपके मन में डाउट आ सकता है ना कि CA Foundation का एग्जाम फॉर्म फिलिंग कब से स्टार्ट हो सकता है, तो 28 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और आखिरी डेट रहेगा 10 अगस्त 2024 without late fine. With late fine आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो 13 अगस्त तक। जब एग्जाम फॉर्म फिलिंग फाउंडेशन का स्टार्ट होगा तो मैं वीडियो बना दूंगा। वैसे CA Intermediate का कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चाहे CA Foundation वाले या CA Intermediate वाले, जो लोग भी प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन किए हैं उनको इंटरमीडिएट वाले को ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा और फाउंडेशन वाले को या तो ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा। अगर वो है तो अच्छी बात है, नहीं है तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको करना पड़ेगा ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना पड़ेगा। एग्जाम फॉर्म डाउट आ रहा था, क्या इंटरमीडिएट वाले प्रोविजनल तौर पर एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिसका जवाब है जी हाँ। क्या फाउंडेशन वाले एग्जाम फॉर्म प्रोविजनल तौर पर फिल कर सकते हैं, जिसका जवाब है जी हाँ, लेकिन आपको अपडेट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपका एडमिट कार्ड रिलीज नहीं होगा। इसके बारे में और भी डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले CA Foundation वाले बच्चों के लिए जो कि सितंबर 2024 में दे रहे हैं fast track batch, Sampurna batch physics वाला आप लोगों के लिए लाया। अभी इस पे डिस्काउंट चल रहा है 3500 में। अगर आप इस कोर्स में इनरोल कर लोगे तो इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। इस बैच में इनरोल करना बिल्कुल आसान है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करना है और हाँ, कूपन कोड आपको यूज करना है CACS200। जैसे ही मेरा कूपन कोड यूज करोगे आपको एडिशनल 200 का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिए। देखो CA Foundation वाले बच्चे देर नहीं करना है, जल्द से जल्द इनरोल कर लेना है और कूपन कोड यूज कीजिएगा तो 200 का डिस्काउंट मिलेगा। इस फास्ट ट्रैक बैच में आपको क्या-क्या चीज़ मिलेगा, लाइव एंड रिकॉर्डेड फैसिलिटी तो मिलेगा ही मिलेगा, one to one mentorship, 24 hour doubt support भी मिलेगा। तो देर नहीं करना है बच्चों, फास्ट ट्रैक बैच है और हाँ, चारों सब्जेक्ट इंक्लूडेड है और साथ में students coupon code CACS200 जरूर यूज कीजिएगा, एडिशनल 200 का डिस्काउंट मिलेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन चेक। स्क्रीन पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन शो करा CA Foundation September 2024 वाले बच्चों को अगर क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना है, उसका आखिरी डेट 25 जुलाई 2024 है। जो बच्चे को क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट अपडेट करना है, कैसे अपडेट करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो बच्चे को क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपडेट करना, कैसे अपडेट करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी अपडेट कर चुके होंगे उनको दोबारा से अपडेट नहीं करना। आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। देखो, जो बच्चे CA Foundation रूट से इंटरमीडिएट में गए तो वो तो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नहीं किए होंगे, वो फाउंडेशन रूट से इंटरमीडिएट में गए, उनको ग्रेजुएशन का मार्कशीट कोई जरूरत नहीं अपडेट करने का। हाँ, जो बच्चे डायरेक्ट एंट्री से प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन किए ग्रेजुएशन बेसिस से या पोस्ट ग्रेजुएशन बेसिस, तो उनको अपडेट करना होगा। वो चाहे तो पहले एग्जाम फॉर्म प्रोविजनली तौर पे फिल कर सकते, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, लेकिन एग्जाम में अपीयर करने से पहले उनको फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट करना पड़ेगा, तभी तो ICAI को पता चलेगा कि हाँ जी हाँ, इसको 55% कॉमर्स बैकग्राउंड से, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से 60% आया, तभी जाकर के आपका CA Intermediate का एडमिट कार्ड रिलीज होगा। जो बच्चे फाउंडेशन रूट से जा रहे हैं उनको ये सब चीज़ सोचने का जरूरत नहीं, चाहे वो डायरेक्ट एंट्री रूट से ही जा रहे हैं, चाहे सीएस या सीएमए रूट से, उनको भी ये सब चीज़ सोचने का जरूरत नहीं। चाहे जो बच्चे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन रूट से ही जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने रजिस्ट्रेशन करते समय फाइनल ईयर का मार्कशीट अपडेट कर रखा है, तो उनको ये सब चीज़ सोचने का जरूरत नहीं। जो लोग अपडेट कर रखे हैं नहीं सोचना है, डायरेक्ट एंट्री वाले प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के उनको अपडेट करना है। आई होप कि डाउट क्लियर हो। कोई बच्चा पूछेगा क्या होगा लास्ट डेट, लास्ट डेट मुझे नहीं पता, जल्द से जल्द अपडेट कर दीजिए। अगर पता होता तो मैं वीडियो में अपडेट कर देता। लास्ट डेट मत जानो, ज़्यादा से ज़्यादा आप एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद अपडेट कर देना, लेकिन कर दो अपडेट। आपके लिए बोल रहे हैं बच्चे, आपके लिए बोल रहे हैं। और हाँ, इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। नहीं करोगे अपडेट, किसी बच्चे का लाइफ का सवाल है, प्लीज शेयर कर देना। और चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।